नुमस्कार, आज मैं इस चर्चा का विज़ा है, बास्तु पर कुछ सुझाओ चर्चा सुरू करने से पहले मैं आप सभी को एक बड़ा धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, और अगर आप मेरे चैनल पर नया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और उसके पास के वेल आइकम पर ट्लिक किट अटे, मेरा हर वीडियो का अपडेट पाते रहें, और जेतिस और अध्वागतिक पर महत्पूर्ण चर्चा सुनते रहें, मैंने यूट्यूब पर लाइब का यकन सुरू किया है, आप से उम्रोड है कि लाइब का यकन देखिए, और अपनी लाइब इसे, लाइब परक्रम कब होगा और ये मैं अपना चैनल का कम्मुन्टी टैप पर बताता हूं, तो उसका डेट जानने के लिए आप में चैनल के कम्मुन्टी टैप पर नदेखिए, बास्तु का सब्दिक अर्था है निवास, आपके घर में पारिस्तितिक समस्षा है, आपके जीवन में कोई तरह की अप् या दुवटनाय ला सकती है, हलाकि यदि निवासी में परिस्तितिकी की कंत्रों का पालन किया जाता है, तो जीवन सुप और समर्दी से बड़ा हो सकता है, जिन लोगों के पास उलाना घर है या जिन लोगों ने फ्लैक खड़िदा है, उन्हें अपने घर के समस्षा होती ह है, क्योंकि घर का डिजाइन नहीं बदला जा सकता है, बास्तु के हिसाब से कोई अगर प्रब्लेम हो, तो घर का डिजाइन बदल के उसे चेंज नहीं किया जा सकता, लेकिन इसका भी उपाय है, कई लोगों के लिए घर में कलर, तो रोज की बात है, और इन ही गरबरे से घर में नकरात्मा पूर्जा का निर्मान होता है, जो बास्तु दोस के कारण भी होता है, इससे रक्सा पाने का उपाय भी है, भेंग्सुई के अनुसार घर में अगर समुद्री नमक लग दे, तो बेटर हो जाता है, ये घर से नकरात्मा पूर्जा का कर देता है, साथ ही घर में उत्तरफूर्गों कोने और दक्सिन परसिंग कोने में, दोनों कोने में राख सकता है, या इन दोनों उत्तरफूर्गों या दक्सिन परसिंग कोने में राख सकते हैं, समुद्री गलों में छोड़े, छोड़े मतलब ऐसा ही छोड़े नहीं, कु तो उस पानी में थोड़ा सा नमक मिला दीजिए गोनों का कर सकते हैं राक राक भी सकते हैं उसके साथ जब भर पोस्त है पानी में मिला दीजिए उस पानी से घर को साथ कीजिए भर के कार्पेट पर घुल जमने पर नकरात्म कूर्जा का विद्धी होता है इसलिए सब्का में अंततर एक बार कर्पेट की सफाई करने से नकरात्म कूर्जा दूर हा जाते हैं और एक बात है घर में फालतू के चीज ना रखे तुराने चीज छोड़ कर नये लाईए इसे और ऐसे ही गंदे जो कप्रे है जो सफाई करना है गंदे कप्रे को इधर उदर नक फेकिए इससे आपके घड़ में शकारात्मक जो उज्जा है वो भाग जाएगा तो ऐसे कप्रे एक जेगा ठीक ठक से लखिए और बंद कमड़ा नकरात्मक उज्जा का भंडार होता है इ इसलिए खीर की खोल कर बाहर की रोश्णी को कमड़े में आने दिजिए दिन में कुछ समय ध्यान कीजिए इससे आपके मन सांत लाएगा और भर में भर का महोल भी सांत होगा घर में सुदार भी होगा और एक बाद है सुगंदित मुंबतिया घर में शकारात्मक उज्जा क को बढ़ाने में मदद करती है कि कमड़े में कमड़े के एक पूने में एक सुगंदित मंबतिया जो जादूई को परिणाम देता है घर में गुरी सकती या बुरी नजल को नजल के कारण करशानी होती है इससे आर्थिक परिशानी भी होता है साथ में सभी कामों में बढ़ा आते हैं बहुत से लोग सोचते हैं कि यह समझसार बास्तुगों उसके कारण उत्पन्न होती है लेकिन इसका इससे शुटकरा भी उपा सकते हैं इसका भी उपाय है मैंने यह बुरी नजल को लेकर एक वीडि उनके लिए आप घड़ में लापिंग गुद्धा का मुर्ति रखिए मुख को दर्यारिया के सामने यह मुर्ति प्रवेश शक्ति को बढ़ाई देगा देती हैं और सम्मिद्धी देती हैं और भर के प्रवेश दौर पर पंच मुखी हुनुमान जी का चीत्र लगाई है औ उनके हातों आपके आवास के भूरी नजर हच जाएगा और भूरी नजर से अपका बास्तूर बचेगा दक्सिन प्रस्चिन कौन में या उत्तरपूर कौन में एक चूल्सी का पेर लगाई है और उसे नियमी ध्रूप से पानी दीजिए यह किसी भी नकारत्मत पूर्जा क प्रत्ति नियुकंत को आपके बतावरण में प्रोबेश करने से रोगता है। पुप्तिक संभार को गण मुद्धार पर घुद्राक्ष कि माला लगा विजिए तेकिनों पुद्राक्षा आस्ती होना चाहिए बजार के बहुँत सारे उस्तारान जोवास्ती नहीं है पुट्रतिक संबार मुपतार पर रुदाइस की माला रगाए दिजिए और साम के समय उसे लाकर आपका जो देप्ता के स्थान है जो आपका अलग कमडा भी हो सकता है अपके घर में कोई सेल की हो सकता है जो देप्ता की स्थान है वहां लगा दिजिए वहां रग दिए और साम के बार ज्ञारू नहीं देना इससे नकरात्मत्ता बित्ती होता है इसके साम से पहले घर की सपाय कर दिजिए जदि आप इन सब नियमों का पलंग करते हैं तो आपका जीवन सम्रिद्धी से भड़ा रहेगा आज यहीं तक चफचा कैसा लग रहा है कबन बक्स में दिखते जाने मुझे बताईए ऐसे ही बास्तु के कुछ कुछ ऐसे ही ट्रिक्स और एंटिक्स लेकर आपके समय आओंगा आज के लिए इतना ही नमस्कार